हेलो, आप देख रहे हैं self gyan और आज बात करेंगे कि M P A thirteen के जो इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है कौन कौन से exam में आने वाले हैं और English के हैं ये क्वेश्चन पेपर। आप इसकी ई बुक नीचे डिस्क्रिप्शन से download कर सकते हैं। कोई इश्यू आने पर इस व्हाट्सएप नंबर पर आप कांटेक्ट कर सकते हैं। तो चलो एक एक करके देखते हैं। तो ये है M P A thirteen की e book public system management, English medium में है। इसमें लॉन्ग और शॉर्ट आंसर्स हैं। अगर आप वो कर लोगे, शुरू के दस बारह क्वेश्चन भी अगर आपने यहाँ कर लिए तो आप अपने exam को आसानी से क्लियर कर सकते हैं। आपको दस क्वेश्चन मिलेंगे, उसमें से आपको पाँच क्वेश्चन करने हैं। एक क्वेश्चन जो है लगभग बीस मार्क का रहेगा। आपको कोई भी इश्यू आने पर इस नंबर पर भी कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। मैंने इसमें अपना नंबर भी दिया हुआ है। तो देखो, सबसे पहला जो important question है, इसमें सबसे पहले आपको फर्स्ट प्रायोरिटी वाले क्वेश्चन आपको करने हैं और उसके बाद नीचे जो है सेकंड प्रायोरिटी वाले क्वेश्चन है। फर्स्ट प्रायोरिटी वाले क्वेश्चन जो है सबसे ज़्यादा बार जो क्वेश्चन आया है वो है। तो आपको शुरू वाले क्वेश्चंस पे एक एक दो तीन चार पाँच छः ऐसे करके दस तक ज़्यादा ध्यान देना है। उसके बाद आप अगर आप जस्ट exam से पहले वीडियो को देख रहे हैं तो नीचे वाले क्वेश्चन को भी गो थ्रू करना है ताकि आप exam में सारे क्वेश्चन कर सको। लेकिन मेरी उम्मीद है कि जो शुरू के तेरह चौदह क्वेश्चन है उसी में से आपके सारे क्वेश्चन मिल जाएंगे। तो चलो मैं आपको एक एक क्वेश्चन करके डिस्कस करता हूँ। तो सबसे पहले क्वेश्चन जो है फर्स्ट प्रायोरिटी वाले क्वेश्चन के अंदर वो है discuss the theoretical foundation of the evaluation of the concept of the public system management. तो बहुत कई बार ये क्वेश्चन आया हुआ है exam के अंदर, तो बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इसको आप पक्का कर लेना। तो इसके साथ इसका आंसर भी नीचे बुक के अंदर ही दिया है। इस बुक को आप नीचे डिस्क्रिप्शन से download कर सकते हैं। तो इस तरीके से आपको कहीं पे भी ढूंढने की ज़रूरत नहीं पड़ेगा, आप मिनिमम टाइम में अपना टाइम बचा सकते हैं। तो हम चलते हैं नीचे कुछ क्वेश्चंस के ऊपर। तो बाकी आपको ऊपर के पूरे क्वेश्चंस कर लेने हैं। अब मैं आपको सेकंड प्रायोरिटी में सिक्सटीन क्वेश्चंस के ऊपर लेके आया हूँ। तो इसमें जो है ये जो क्वेश्चंस है ये भी कई बार क्वेश्चन में आया हुआ है। Write note globalization and public system reforms, तो ये काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, सिक्सटीन नंबर क्वेश्चन। उसके बाद जो सेवनटीन नंबर क्वेश्चन है आप उसको भी मैं डिस्कस कर लेता हूँ। Discuss the importance principles and technique of total quality management, ये भी क्वेश्चन कई बार आया हुआ है। जितने भी क्वेश्चन इसी बुक के अंदर हैं सभी exam में कई कई बार आए हुए हैं। उसी के बेस पे मैंने ये ई बुक बनाया है ताकि आपकी हेल्प हो सके M P A thirteen के जो स्टूडेंट हैं उनकी। उसके बाद जो नीचे क्वेश्चन है वो आप देख सकते हैं। जो अट्ठारहवां क्वेश्चन है वो आई सी टी से रिलेटेड है। Examine the impact of I C T enable initiative in public system management with the help of the कुछ केस स्टडीज आपको उसमें बतानी है। आई सी टी कैसे इनिशिएटिव करते हैं पब्लिक सिस्टम मैनेजमेंट के अंदर। तो उसके बाद हम शॉर्ट नोट के ऊपर बात करेंगे, ठीक है। तो फर्स्ट प्रायोरिटी वाले जो शॉर्ट नोट हैं इसमें वो भी दिए हुए हैं, आप उनको भी इसको कर सकते हैं। तो सबसे पहला आता है पब्लिक इंटरेस्ट लेजिटिमेशन, तो इसको भी आपको कर लेना है।
उसके बाद परफॉर्मेंस बजटिंग काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, कई बार आया हुआ है, इसको भी आपको करना है। उसके बाद हम नेक्स्ट क्वेश्चन के ऊपर चलेंगे। Pre pre determined motion time system P M T S, ये भी आया हुआ है, उसके बारे में आपको जनरल आइडिया होना चाहिए। एक या डेढ़ दो पेज आप इसमें आपको लिखना है ताकि आप जो है अच्छे मार्क्स लेके आ सको अपने एग्जाम में। इसी पर मालदीव का पब्लिक सिस्टम मैनेजमेंट जो है मेलोडीज, तो वो काफ़ी इंपॉर्टेंट है, उसको भी आपको इस तरीके से शॉर्ट नोट जो इसमें दिए हुए हैं वो भी काफ़ी इंपॉर्टेंट है, और जो लॉन्ग लॉन्ग क्वेश्चन है वो भी काफ़ी इंपॉर्टेंट है। सभी के सभी क्वेश्चन exam में आए हुए हैं। आप इस बुक को नीचे डिस्क्रिप्शन पे लिंक पे पे नाउ करके एक छोटा सा अमाउंट डाल के उसको आप download कर सकते हैं, ताकि आप जो है अपने exam को, मैं गारंटी देता हूँ बहुत अच्छे मार्क के साथ सभी क्वेश्चन आप इससे कर सकते हैं। Thank you.